आयुष के सेकेंड राउंड का रिजल्ट आ चुका है, जो डबल ए ट्रिपल सी ने जारी किया है। इस वीडियो में हम category wise, course wise cut off देखेंगे कि कौन सी कैटेगरी में कौन से कोर्स की क्या कट ऑफ रही है। इसके बाद में वीडियो के लास्ट में आपको मैं लास्ट राउंड की एक्सपेक्टेड कट ऑफ भी बताऊंगा कि क्या कट ऑफ जा सकती है लास्ट राउंड में। तो सबसे पहले हम कट ऑफ के बारे में बात कर लेते हैं। तो कट ऑफ में बीएमएस कोर्स के लिए ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा के लिए जनरल कैटेगरी की 539 कट ऑफ रही है। फर्स्ट राउंड में ये 544 कट ऑफ रही थी। जनरल पीएच की 125, ईडब्ल्यूएस की 536 मार्क्स, ओबीसी की 531, एससी की 421 और एसटी की 408 कट ऑफ रही है बीएमएस कोर्स के लिए ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा के लिए। अब हम ऑल इंडिया एडेड कोटा की, गवर्नमेंट एडेड कोटा की बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए 533 कट ऑफ रही है, जनरल पीएच 247, ईडब्ल्यूएस 529, ओबीसी 530, एससी 416, एसटी 427 कट ऑफ रही है बीएमएस के लिए गवर्नमेंट एडेड कोटा की। अब बीएमएस के जो बीएचयू है उसके लिए बात करें हम तो जनरल कैटेगरी में बीएमएस कोर्स के लिए बीएचयू की जनरल कैटेगरी का कट ऑफ 590 मार्क्स रही है। जनरल पीएच की 260, ईडब्ल्यूएस की 588, ओबीसी की 586, एससी की 468, एसटी की 453 कट ऑफ रही है बीएचयू के लिए बीएमएस कोर्स के लिए। अब बात करें बीएमएस कोर्स के लिए ही सेंट्रल यूनिवर्सिटी जामनगर की, तो 576 जनरल कैटेगरी की कट ऑफ रही है, ईडब्ल्यूएस की 575, ओबीसी की 571, एससी की 458, एसटी की 440 कट ऑफ रही है। ऐसे ही सेंट्रल यूनिवर्सिटी एनआईए जयपुर, जिसकी काफी ज्यादा डिमांड है, अभी बीएचयू से भी इसकी ज्यादा कट ऑफ जाने लगी है, तो इसकी जनरल कैटेगरी की 591 है, पीडब्ल्यूडी जनरल कैटेगरी की 203 है, ईडब्ल्यूएस की 585, ओबीसी की भी 585 है, एससी की 474, एसटी की 469 कट ऑफ रही है सेकंड राउंड में आयुष की। इसके बाद में बीएमएस की सेंट्रल यूनिवर्सिटी शिलोंग की बात करेंगे, जनरल कैटेगरी की 552, ईडब्ल्यूएस की 545, ओबीसी की 548, एससी की 430 और एसटी की 435 कट ऑफ रही है बीएमएस के लिए सेंट्रल यूनिवर्सिटी शिलोंग की।
अब हम बात करेंगे B H M S course के लिए। तो B H M S course में ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा की गवर्नमेंट कोटा की जनरल कैटेगरी की 478 कट ऑफ रही है, जो फर्स्ट राउंड में ये 488 कट ऑफ थी, यानी कि यहाँ 10 मार्क्स का, 10 मार्क्स का डिक्रीज हुआ है, 10 मार्क्स डिक्रीज हुए हैं यहाँ। ईडब्ल्यूएस की 449, ओबीसी की 468, एससी की 382, एसटी की 331 कट ऑफ रही है। ऐसे ही हम बीएचएमएस कोर्स के लिए all India government aided quota की बात करें इसमें, तो इसमें जो जनरल कैटेगरी की कट ऑफ रही है वो 475 रही है, ईडब्ल्यूएस की 457, ओबीसी की 466, एससी की 378, एसटी की 348 कट ऑफ रही है। अब मैं आपको Category wise, course wise expected cut off बता देता हूं कि क्या कट ऑफ रह सकती है लास्ट राउंड में। जो मैं आपको यहां ये कट ऑफ बता रहा हूं, ये लास्ट राउंड की कट ऑफ बता रहा हूं, यानी कि इसके बाद थर्ड राउंड और मॉपअप राउंड होगा, थर्ड राउंड होगा जिसको मॉपअप राउंड भी कहते हैं आयुष की कंडीशन में, और इसके बाद स्ट्रे वैकेंसी राउंड होगा जो लास्ट राउंड होता है। तो जो थर्ड राउंड होगा उसमें तो टेन मार्क्स के नियर बाई डिक्रीज होंगे, लेकिन जो लास्ट राउंड होगा उसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ ये रह सकती है। बीएमएस के लिए ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा के लिए 520, ईडब्ल्यूएस ओबीसी 515, इसमें कैटेगरी में ईडब्ल्यूएस ओबीसी में एक दो मार्क्स, दो तीन मार्क्स का अंतर रह सकता है अप डाउन का। एससी 405, एसटी 380। ऐसे ही बीएचएमएस सॉरी बीएमएस कोर्स के लिए ऑल इंडिया एडेड कोटा के लिए 510, ईडब्ल्यूएस ओबीसी 503, एससी 400 और एसटी इसमें रह सकती है एसटी की 375। अब बात करें बीएचयू की क्या रह सकती है, तो 580 रह सकती है, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी की 583 रह सकती है, एससी की 460 रह सकती है और एसटी की 445 रह सकती है। एनआईए जयपुर की बात करें हम तो एनआईए जयपुर की 580 रह सकती है जनरल कैटेगरी की, 580 रह सकती है ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की और 470 रह सकती है एससी की और 447 रह सकती है एसटी कैटेगरी की, क्योंकि एनआईए जयपुर में ज्यादा वैकेंसी नहीं रहती है मॉप अप राउंड के लिए, लास्ट राउंड के लिए, फिर भी वैकेंसी तो रहेंगी इसमें, तो ये कट ऑफ रह सकती है इसमें। सीयू शिलोंग की जनरल कैटेगरी की 545, ईडब्ल्यूएस ओबीसी की 540, एससी की 405 और एसटी की 590 कट ऑफ रह सकती है लास्ट राउंड में।
BHMS course के लिए ऑल इंडिया गवर्नमेंट के लिए general category 455, OBC EWS 440, SC 345, ST 320। Government aided quota के लिए general category 453, OBC EWS 450, SC 347, ST 325 cut off रह सकती है लास्ट राउंड में। ये जो मैं बता रहा हूं ये लास्ट राउंड की एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, क्योंकि इस बार ऑल इंडिया में जो फोर राउंड होने हैं इसके भी फोर राउंड होंगे आयुष के, ऑल इंडिया का थर्ड राउंड भी होगा और स्ट्रे वैकेंसी भी होगा। तो ये जो कट ऑफ है वो स्ट्रे वैकेंसी राउंड में जाने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। तो ये मैंने आपको बताया है आयुष का सेकेंड राउंड का कट ऑफ क्या रहा है और एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रह सकता है। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। जैसे ही इसकी चॉइस फिलिंग होगी, मॉपअप राउंड की रजिस्ट्रेशन दोबारा से स्टार्ट होंगे, तब भी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे और क्या रही है इसकी मॉपअप राउंड की कट ऑफ और स्ट्रे वैकेंसी राउंड की, तो इसके बारे में भी हम आपको अपडेट दे देंगे। तो ये आयुष की इंफॉर्मेशन थी। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ में।